नमस्कार। आज हम शोध विधि में जो प्रश्नावली विधि काम में ली जाती है, उसमें किस प्रकार से प्रश्नों को रखा जाना चाहिए, प्रश्नों की भाषा कैसी होनी चाहिए और जो आंकड़े जुटाए जाते हैं वो हमें कैसे इकट्ठे करने हैं, इसके साथ ही हम अनुसूची का अर्थ और उसकी विशेषताओं के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं शोध विधि में जो भी प्रश्नावली विधि तैयार की जाती है तो हमें किस प्रकार से तैयार करनी चाहिए, उसमें प्रश्न कैसे रखने चाहिए उनकी। हम ये देखते हैं कि जब भी प्रश्नावली विधि में जो प्रश्न तैयार किए जाते हैं तो उनकी जो संख्या होती है वो सीमित होनी चाहिए। प्रश्नों की संख्या ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर प्रश्नों की संख्या ज़्यादा होगी तो जो उत्तरदाता है वह सही ढंग से और रुचि लेकर के प्रश्नों के उत्तर नहीं देना चाहेगा। दूसरी जो बात है वह है संबंधित प्रश्नों के समावेश से प्रश्नों की विश्वसनीयता बढ़ती है। जो प्रश्न होते हैं वो इस प्रकार से होने चाहिए कि जो उत्तरदाता है वो किसी प्रकार का संकोच नहीं करे। उससे क्या होगा कि जो प्रश्न होंगे वो काफ़ी विश्वसनीय होंगे। कई बार हम ये देखते हैं कि शोधकर्ता कई बार उत्तरदाता से इस प्रकार के प्रश्न कर लेता है कि शोध जो उत्तरदाता है वो सही जवाब नहीं देता है और इससे प्रश्नावली जो विधि है उसकी विश्वसनीयता पर एक तरह से प्रश्न चिन्ह लग जाता है। इसके अलावा जो प्रश्नावली विधि है उसमें विभिन्न प्रकार के आंकड़े भी जुटाए जाते हैं। जो आंकड़े होते हैं उसका विश्लेषण कर लेना आवश्यक है, क्योंकि अगर हमने गलत आंकड़े इकट्ठे किए हैं तो हमारे जो परिणाम निकलेंगे शोध में वो कभी भी विश्वसनीय नहीं निकल पाएँगे। प्रश्न होंगे उनकी भाषा सरल होनी चाहिए, जटिल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर भाषा जटिल होगी तो उत्तरदाता जो उत्तर देना चाह रहा है वह समझ नहीं पाएगा और उत्तर देने में उसको काफ़ी कठिनाई होगी। और हमें इस बात का भी ध्यान में रखना चाहिए कि उत्तरदाता है वो कौन सी भाषा में अपने उत्तर देना चाह रहा है। तो हमें उत्तरदाता की बहुत सी बातों को ध्यान में रखना होगा कि प्रश्नों की भाषा सरल है जिससे कि वो आसानी से समझ सके और उसको कौन सी भाषा पसंद है, किस भाषा में वो उत्तर देना इजी समझता है, उसी भाषा में हमें प्रश्न तैयार करने चाहिए। इसके अलावा प्रश्न है वो प्रेरणात्मक नहीं हो, अर्थात जो प्रश्न है उसमें ये हमें नहीं देखना चाहिए कि उनका तुरंत ही रिजल्ट निकल जाए उत्तरदाता के समक्ष ही, बल्कि हमें उसका एक तरह से विश्लेषण करके उत्तर निकालना होगा। एक बात और ध्यान में रखनी चाहिए कि कभी भी है, वो प्रश्न है, वो प्रेरणात्मक तो हो ही नहीं हो, दूसरे एक दूसरे से जुड़े हुए भी होने चाहिए। जैसे एक सीक्वेंस होना चाहिए कि अगर हम किसी व्यक्ति से उसके वर्तमान जीवन में वो क्या बनना चाहता है उससे प्रश्न कर रहे हैं तो हमें उसका बाल्यकाल से ही उसके दिमाग में क्या चल रहा था और वह क्या सोचता है अपने भविष्य के बारे में, वहाँ से हमें प्रश्नों को उठाना चाहिए। इसके अलावा प्रश्न ऐसे होने चाहिए जिससे कि जो शोधकर्ता जिस भी टॉपिक के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहा है, वो जानकारी उन प्रश्नों से उसको मिल सके। और प्रश्नों को प्रस्तुत करने का जो तरीका है, वो काफ़ी ही सरल होना चाहिए उत्तरदाता को समझ में आना चाहिए और रुचिकर भी होना चाहिए। कई बार हम ये देखते हैं कि जो पाठक होता है, जो शोध करना चाह रहा है और उत्तरदाता से जो प्रश्न रखता है उत्तरदाता के समक्ष तो उत्तरदाता उसमें रुचि नहीं ले पाता, उसको अरुचिकर लगते हैं वो प्रश्न। तो हमें इस बात का हमेशा प्रयास करना चाहिए कि हम जो भी प्रश्न उत्तरदाता के समक्ष रखते हैं, हमारे जो प्रश्न हैं वो रुचिकर होने चाहिए, जिससे कि उत्तरदाता उसमें रुचि ले। इसके अलावा जो शोध करता है उसको बीच बीच में जो उत्तरदाता है, जो हमें सूचनाएँ दे रहा है, उसको प्रोत्साहित भी करते रहना चाहिए कि ऐसी सूचनाएँ हमें आप ही दे सकते हैं और हम आप हमारे शोध को सफल बनाने में सहायता कर सकते हैं। तो ये तो हमें जब भी हम शोध विधि के लिए जो प्रश्नावली विधि तैयार करते हैं और उससे जो आंकड़े जुटाते हैं, उससे संबंधित जानकारी है। आगे हम बात करते हैं अनुसूची का। तो अनुसूची का क्या अर्थ है? जिस प्रकार प्रश्नावली जो विधि होती है, उसमें विभिन्न प्रकार के प्रश्नों को तैयार किया जाता है और सूचनाएँ इकट्ठी की जाती हैं, उसी प्रकार अनुसूची जो विधि है, अनुसूची में भी एक तरह से विभिन्न प्रकार के प्रश्नों को रखा जाता है और एक तरह से प्रश्नों का एक समुच्चय होता है, समूह होता है। उसी के माध्यम से कोई भी शोध करता है, वो सूचनादाता से विभिन्न प्रकार के प्रश्नों को पूछता है। तो हम ये देखते हैं कि प्रणात्मक विधि के द्वारा आंकड़े इकट्ठे करने की एक और जो उत्तम विधि है, वह है अनुसूची विधि। सांख्यिकी विधि के द्वारा सामाजिक शोधकर्ता अनुसूची के मदद से कुछ विभिन्न जानकारी है वो प्राप्त करता है और अपने शोध कार्य को सफल बनाता है। और जैसा कि मैंने बताया कि प्रश्नावली विधि की तरह अनुसूची जो विधि होती है उसमें भी विभिन्न प्रकार के जानकारियाँ होती हैं। वह जानकारी किसी व्यक्ति से संबंधित भी हो सकती है और किसी समूह से संबंधित भी हो सकती है। इस प्रकार हम ये देखते हैं कि जो अनुसूची विधि है वह भी एक तरह से आंकड़ा इकट्ठा करने की एक उत्तम विधि है, जो कि प्रश्नावली विधि की तरह ही प्रश्नों को तैयार करती है। जैसा कि जो विद्वान हैं पी वी यंग, वो अनुसूची को परिभाषित करते हुए कहते हैं कि यह भी प्रश्नों की एक सूची है जिसे सामाजिक अनुसंधानकर्ता साधारणतया स्वयं भरता है और जिसके द्वारा प्रश्नों के उत्तर की व्याख्या की जाती है। हमने ये देखा कि जो प्रश्नावली जो विधि है उसमें जो शोध करता है वो विभिन्न प्रकार के प्रश्नों को तैयार करता है और एक सूचनादाता के समक्ष रख देता है। वहाँ सूचनादाता स्वयं उन प्रश्नों को भरता है, लेकिन जो अनुसूची जो होती है उसमें जो शोधार्थ शोध करता है वो स्वयं ही प्रश्नों के उत्तर भरता है, सूचनाएँ इकट्ठी करता है वह उत्तरदाता से, लेकिन जो प्रश्नों के जो उत्तर हैं उनको स्वयं है शोधकर्ता भरता है। तो यहाँ एक बात ध्यान दे, देने योग्य है, वह यह है कि इसमें चूँकि स्वयं शोधकर्ता भर रहे हैं प्रश्नों के उत्तर, तो एक तरह से जो उत्तर होते हैं वो विश्वसनीयता लिए होते हैं। इसके अलावा अनुसूची को अलग अलग विद्वानों ने परिभाषित किया है। तो अनुसूची के लिए जो विद्वान हैं गुड्डे और हट, उन्होंने ये कहा है कि अनुसूची उन प्रश्नों के समूह के नाम से जुड़ा है जिसे शोधकर्ता एक दूसरे के आमने सामने होकर पूछता है और स्वयं भरता है। अगर हम सारांश रूप में देखें सभी परिभाषाओं का, तो हम ये कह सकते हैं कि अनुसूची अध्ययन विषय से संबंधित प्रश्नों की एक व्यवस्थित एवं वर्गीकृत सूची है जिसे शोधकर्ता उत्तरदाता के पास जाकर उनसे पूछता है तथा प्रश्नों के उत्तर को भी स्वयं अपने हाथों से लिखकर भरता है। अब हम बात करते हैं अनुसूची की प्रमुख विशेषताओं की। तो अनुसूची में अध्ययन समस्या से संबंधित प्रश्नों की क्रमबद्ध सूची होती है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि अनुसूची जो होती है इसमें जो भी शोध करता है वो अपने संबंधित जो विषय, जो भी उसने शोध विषय रखा है उससे संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रश्न होते हैं जिनको एक क्रमबद्ध ढंग से रखा जाता है। इसे एक फॉर्म के रूप में छपवाया जाता है। अनुसंधानकर्ता स्वयं उस फॉर्म को व्यक्तिगत रूप से सूचनादाता के पास ले जाता है और उससे साक्षात्कार एवं विभिन्न प्रकार के जो प्रश्न हैं उनको पूछता है और प्रश्नों की उस सूची को शोध करता है, वह स्वयं भरता है। अनुसूची में निरीक्षण, साक्षात्कार एवं प्रश्नावली तीनों विधियों को एक सम्मिलित रूप से एक साथ देखा जा सकता है। अनुसूची का प्रयोग शिक्षित और अशिक्षित दोनों प्रकार के ही उत्तरदाता हैं, वो समान रूप से इसको उपयोग में ले सकते हैं। अनुसूची को शोधकर्ता स्वयं भरता है, इसलिए उत्तरदाता के उत्तर को विश्वसनीय माना जाता है। तो हम ये कह सकते हैं कि अनुसूची है वह एक तरह से प्रश्नों का एक समुच्चय है जिसमें जो शोध करता है वो अपने संबंधित विषय से विभिन्न प्रकार के प्रश्नों की एक सूची तैयार करता है और एक तरह से फॉर्म को तैयार करता है और उसको उत्तरदाता के पास लेके जाता है स्वयं, और स्वयं उत्तरदाता द्वारा जो भी उत्तर दिए जाते हैं उनको वह खुद भरता है।
अपने हाथों से। और अनुसूची के समय कई जो विधियाँ हैं उनको काम में ले सकता है एक शोधकर्ता, जैसे कि साक्षात्कार विधि है, प्रश्नावली विधि है, निरीक्षण विधि है। इनके माध्यम से वह उत्तरदाता से जो भी संबंधित क्वेश्चंस हैं उनको वह पूछ सकता है। तो हम ये देखते हैं कि शोध कार्य में जहाँ प्रश्नावली विधि है वो विभिन्न आंकड़ों और तथ्यों को इकट्ठा करने में सहायक है, वहीं जो अनुसूची जो विधि है यह भी एक तरह से शोधार्थी के लिए काफ़ी लाभदायक विधि है, जिसमें व्यक्तिगत आंकड़े या किसी समूह से संबंधित आंकड़ों को इकट्ठा किया जाता है। धन्यवाद।